bihar deled दो हज़ार चौबीस का एंट्रेंस एग्जाम का तैयारी आप लोग कैसे कर सकते हैं, कैसे शुरू करना चाहिए, कैसे इसको एक दिशा देना चाहिए। आप लोग के मन में बहुत सारा सवाल उठ रहा है और बहुत सारा कमेंट भी आ रहा है और क्वेश्चन भी। आइए इस वीडियो में आपका पूरा डाउट हम क्लियर करते हैं और एक अच्छे तरीके से आपको बिहार डीएलएड के एंट्रेंस एग्जाम के लिए हम तैयार करने का प्रयास करते हैं।
इसलिए कंपटीशन आपका इस बार नए के साथ होगा। और एक बात ध्यान रखिएगा आप लोग, इस बार जो आपका कट ऑफ जाएगा ना, वो कट ऑफ भी आपका अभी तक का थोड़ा सा नया ही होगा, क्योंकि क्या क्या करना है पूरा पूछ लीजिएगा, क्योंकि वहां पे इज्जत बनाने से और पूरा समझदार बनने से कोई फायदा नहीं।
कहाँ ले जाएंगे,
क्वेश्चन बना ही नहीं तो फिर समझदार क्या काम का। तो जितना आपको लगे कि नहीं पूछना चाहिए पूरा पूछ लीजिएगा कैसे कैसे क्या क्या होता है, क्योंकि उसके बाद उससे आपको मतलब रहेगा नहीं। तो ये काम भी करना। नमस्कार दोस्तों, Anand study online channel में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन पे हम बात करने वाले हैं कि बिहार में जो डीएलएड का एग्जाम होने वाला है दो हज़ार चौबीस में, जिसका डेट वगैरह भी आ चुका है, तो कैसे हम तैयारी करें, कुछ भी हम नहीं जानते हैं, कैसे पढ़ाई शुरू करना चाहिए और कहां तक करना चाहिए ताकि हमको सरकारी कॉलेज मिल जाए। किसी किसी का ख्वाहिश है कि प्राइवेट कॉलेज भी मिल जाएगा तो काम चल जाएगा। हमको डीएलएड का दो साल का डिग्री से जरूरत है और उस डिग्री को पा करके उसके बाद हम सीटेट निकालेंगे या टेट निकालेंगे, एसटेट निकालेंगे। उसके बाद हम बी पी एस सी के द्वारा जो एग्जाम होगा उसमें अच्छा अंक ला करके टीचर का हम जॉब लेंगे और पूरा जिंदगी हम टीचर बन करके अपना जो है जिंदगी जिएंगे। ठीक है, यही आप लोग का ख्वाहिश है। इसलिए आप लोग बिहार में जो डीएलएड का एंट्रेंस फॉर्म निकला था वो भरे थे और अब आप लोग एंट्रेंस एग्जाम भी देने वाले हैं। तो जितने भी छात्र या छात्राएं हमसे जुड़े हुए हैं वो खास करके एक अलग रणनीति पे काम करते हैं और अपना रिजल्ट भी सुनिश्चित करते हैं, क्योंकि हर अपडेट हर चीज आपको ऑथेंटिक आपको यहां से पता चलता है और आप जानते भी रहते हैं। इसलिए सब्सक्राइब लाइक शेयर तो आप कर ही दीजिएगा, वो आपका काम है। लेकिन सबसे बड़ा बात इस वीडियो में यह होगा कि आपको आज समझना पड़ेगा कि आपको तैयारी कैसे करना है। यानी जो सभी लोग कर रहे हैं, आपको पता है कि लाख दो लाख तीन लाख फॉर्म कितना भी गिरा हो, लेकिन हमसे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनको एक डायरेक्शन तो कम से कम मिल गया, एक सिलेबस आप लोग को हम दे दिए कि कैसे तैयारी आप लोग को करना है। और आज के इस वीडियो में आपको और भी अच्छे समझ में आने वाला है कि अगर आप एक कमजोर छात्र हैं और कुछ भी नहीं जानते हैं, हम मानते हैं इस वीडियो को बना रहे हैं इसलिए क्योंकि हम जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे छात्र हैं छात्राएं हैं जो कि क्लास भी नहीं कर पाते हैं, उनके पास क्लास करने का क्षमता नहीं या वो दूर दराज इलाके से बिलोंग करते हैं, नए छात्र हैं। सबसे बड़ी बात आप लोग जान लीजिए, आपको लग रहा है कि हम नए हैं, मतलब आपको लग रहा है कि आप नए हैं और आपको डीएलएड के बारे में कुछ नहीं पता है। आपके जैसे हजारों लाखों छात्र इस बार नए हैं जो कि अदर वैकेंसी का तैयारी कर रहे थे, कुछ और सोच था उनका, लेकिन टीचर बनने का जो सपना था वो आपको डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम की ओर ले आया और आप ये क्षेत्र में आ चुके हैं। तो आप भी नए हैं और आपके साथ साथ हजारों लाखों छात्र नए हैं, इसलिए कंपटीशन आपका इस बार नए के साथ होगा। और एक बात ध्यान रखिएगा आप लोग, इस बार जो आपका कट ऑफ जाएगा ना, वो कट ऑफ भी आपका अभी तक का थोड़ा सा नया ही होगा, क्योंकि इस बार भीड़ बढ़ा है तो कट ऑफ भी आपका एंट्रेंस एग्जाम का ज्यादा जाएगा। अब कट ऑफ जाने का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं है कि आपका मतलब रिजल्ट नहीं होगा, आपका एडमिशन नहीं होगा। कट ऑफ जाने का मतलब ये होता है जहां पे आपको सरकारी कॉलेज मिलना मिलने का चांस था वहां पे आपको क्या मिलेगा, तो प्राइवेट कॉलेज मिलने का चांस बन जाएगा अगर कम नंबर थोड़ा सा लाएंगे तो, क्योंकि सरकारी कॉलेज के लिए इस बार बहुत ज्यादा मारामारी होगा। ठीक है, और प्राइवेट कॉलेज में भीड़ बढ़ने वाला है, पैसा भी आप लोग का लगेगा प्राइवेट में, सरकारी में तो थोड़ा कम ही लगता है लेकिन प्राइवेट में लगेगा और प्राइवेट से आप लोग कर पाएंगे। और किसी किसी को आपको बता देते हैं प्राइवेट भी नहीं मिलेगा, बहुत सारे, मतलब किसी को तो बोलना आसान है, बहुत सारे ऐसे छात्र होंगे जो कि चालीस नंबर तीस नंबर से कम लाएंगे, उनको कोई भी प्राइवेट कॉलेज नहीं मिलेगा और नेक्स्ट बार फिर से फॉर्म भरना पड़ेगा, पाँच छह सौ रुपया लगेगा आपका और फिर से देंगे तो आप एक साल पीछे हो जाएंगे नौकरी से भी और आपका सर्टिफिकेट से भी, यानी कि डिग्री से भी। तो ये ध्यान रखिएगा, उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। अब दूसरा बात, एक बात और ध्यान रखिएगा कि सभी लोग इस बार डीएलएड नहीं करने वाले हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग क्या करेंगे पता है, एग्जाम दे देंगे, रिजल्ट आ जाएगा और प्राइवेट कॉलेज मिलने के कारण वो छोड़ देंगे। प्राइवेट कॉलेज मिलेगा ना उनको, वो छोड़ देंगे कि हम फिर से नेक्स्ट बार डालेंगे, प्राइवेट कॉलेज से नहीं करना है, दो लाख डेढ़ लाख रुपया लग जाता है यहाँ पे, इतना रुपया नहीं है, अगले बार कर लेंगे। सरकारी का इंतजार में बहुत सारे लोग होंगे कि मतलब सरकारी मिलेगा तो करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, ये भी होंगे। तो इसलिए आपका अगर पूरा जुनून है कि हमको करना है तो अच्छा अपॉर्चुनिटी है, कर लीजिए, लेकिन एक तरीका होना चाहिए। आइए बताते हैं आपको कि बिहार डीएलएड आप लोग कैसे तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। इतना बात बेसिक होता है जो कि आप लोग को समझाते हैं ताकि आपका दिमाग खुल सके और आपका सोच थोड़ा सा डेवलप हो सके कि क्या क्या और भी लोग सोच रहे हैं। क्योंकि हमारे पास जितने भी कमेंट आते हैं, व्हाट्सएप पे आते हैं, फेसबुक पे आते हैं, चाहे यूट्यूब के कमेंट्स में ही आते हैं, तो बहुत तरह कमेंट्स रहता है, हम सबको देखते हैं, सब कमेंट्स को पढ़ते हैं। आप नीचे कमेंट करिएगा, अपने जितना भी दुख दर्द है या खुशी ही है सब नीचे लिखिएगा, हम सबको देखते हैं और उसका रिप्लाई भी करते हैं और उसमें वीडियो भी हम लेकर के आते हैं, ठीक है। तो ये चीज और बहुत सारा चीज तो आपका क्लियर भी कर दिया है, मतलब आपका तैयारी मात्र पैंतीस रुपया में हो रहा है, आपको पता है ना, पैंतीस रुपया मात्र दे करके आपका जीके जीएस हिंदी और करंट अफेयर्स का क्वेश्चन टेलीग्राम पे दिया जा रहा है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। बेहतरीन क्लास है, अभी तक बहुत सारे लोग उससे जुड़ चुके हैं। अगर आप हमको देख रहे हैं, जानते हैं और जुड़े हुए हैं, और अगर इस क्लास से नहीं जुड़े हैं पैंतीस रुपया वाला, तो हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ क्वेश्चन मिस्टेक होगा आपसे डीएलएड के एग्जाम में। जुड़ जाइए जाकर के, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा, जो आसान लगता है वो कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और उसके बारे में और भी नेक्स्ट हम बात करते हैं, ठीक है। डीएलएड की तैयारी कैसे होगा, देखिए वन टू फाइव का शिक्षक आप लोग को बनना है, लेकिन इसका रास्ता थोड़ा सा कठिन है। पहले हम डीएलएड करेंगे, डिग्री लेंगे, उसके बाद टीचर बनेंगे, ठीक है। तो वन टू फाइव का बनना है शिक्षक आप लोग को, इंटर करके आप लोग क्या किए हैं, डीएलएड का तैयारी कर रहे हैं। नए छात्र छात्राओं के लिए सब न्यू है। ये जो आप सोच रहे हैं कि बहुत पुराना है, सब कुछ सिस्टम इस बार चेंज हो गया है, ठीक है। भीड़ बढ़ने के कारण बहुत सारा चीज चेंजिंग है और आपको पता है कि टीचर का वैकेंसी ही न्यू हो गया, पहले ऐसा वैकेंसी नहीं आता था इतना ज्यादा जितना ये पॉपुलर होते जा रहा है। तो ये सब पर आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला काम जो आपको करना होगा आपके डीएलएड एग्जाम की तैयारी के लिए एंट्रेंस का, कि आपको आपका सिलेबस को समझना पड़ेगा। सिलेबस क्या कहता है? सिलेबस यही कहता है कि अगर आप हमको समझ गए तो आपको हम डिग्री दो साल का दिलवा देंगे, यानी कॉलेज में एडमिशन करवा देंगे। देखिए क्या है, सामान्य हिंदी से क्वेश्चन आपका आना है। अब जितने भी नए छात्र छात्राएं थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सामान्य हिंदी क्या, और ये बात भी याद रखिए, बिहार डीएलएड का सिलेबस कुछ अलग नहीं है, एंट्रेंस एग्जाम का खास करके कुछ अलग नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी आपको जनरल कंपटीशन में जो आप पढ़े हैं ना वही सब समास, संधि विच्छेद, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, एक शब्दों के अनेक शब्द, रिक्त स्थान की पूर्ति, यही सब हिंदी में पूछा जाएगा। और जो उर्दू ले रहे हैं, जितने भी लोग उर्दू लिए हैं तो उर्दू में आपका वो पूछा जाएगा। ये दोनों में से कोई एक, और इससे पच्चीस नंबर है, पच्चीस नंबर इससे पूछा जा रहा है, मतलब एक सौ बीस में से अगर पच्चीस नंबर हिंदी दे रहा है तो अभी तक आपका तैयार क्यों नहीं हुआ है ये बताइए। और नहीं हुआ है तो क्लास से ज्वाइन कर लीजिए, वहां जितना क्वेश्चन देते हैं उतना याद कर लीजिए, नोट्स बना लीजिए, वही फायदा करेगा। पैंतीस रुपया है मात्र।
मात्र पैंतीस रुपये उससे सस्ता क्लास शायद ही आपको पृथ्वी पर मिलेगा, ठीक है। पैंतीस रुपये का जितना चीज वहां दिया जा रहा है और जितने अच्छे तरीके से ऑथेंटिक दिया जा रहा है, ठीक है। इतना समझाने के बाद भी अगर आप नहीं समझते हैं तो शायद हो सकता है कि आप कुछ क्वेश्चन छोड़ेंगे, तो ये चीज है। पैंतीस रुपया से आपका आपको समझ में आ जाएगा वहां पे क्या चीज दिया जा रहा है, ठीक है। टेलीग्राम पे चल रहा है, उसका लिंक वगैरह हम दे दिया है। गणित पच्चीस क्वेश्चन पूछेगा। हम मानते हैं कि गणित आप लोग का थोड़ा सा मुश्किल होता है पढ़ना, कुछ लोग का तो आसान होगा, टॉपर जो होंगे, जो अच्छे से गणित को पढ़े होंगे, सिर्फ गणित ही पढ़े होंगे तो उनको हिंदी पे कमांड नहीं होगा, उनको ये इंग्लिश पे कमांड नहीं होगा। तो जिनका गणित ठीक है उनके लिए नहीं, जिनका कमजोर है गणित उनके लिए बता रहे हैं कि तीन चार चैप्टर होता है इसमें, प्रॉफिट एंड लॉस होता है, परसेंटेज होता है, एस आई सी आई होता है, एवरेज होता है। बस इतना भी अगर आप पढ़ लेते हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चन पंद्रह बीस क्वेश्चन आप इसमें सही करके जरूर आ जाएंगे। आसान क्वेश्चन आपसे पूछेगा, ठीक है, गणित में, ये चीज ध्यान रखिएगा। ये अब आगे बताते हैं कि इसमें से इंपॉर्टेंट कौन कौन सा है, ठीक है, वो भी समझाते हैं, ध्यान से भी समझते चलिए, कहीं भी कोई दिक्कत ना हो। G K G S current affairs पूछेगा। अगर हम ऐसे बता दें कि एंट्रेंस एग्जाम में ऐसा सिलेबस नहीं देना चाहिए, इतना बड़ा सिलेबस, तुम एंट्रेंस एग्जाम ले रहा है, प्रवेश परीक्षा ले रहा है और तुम पूरा नौकरी का ही सिलेबस डाल दिया है, तो ये कहीं ना कहीं सही हो जाएगा। लेकिन बात यह है कि इसका कट ऑफ ईजी जाता है और आसान आसान क्वेश्चन दिए जाते हैं, और जरूरी है कॉलेज को भी आपका एडमिशन लेने का, क्योंकि कॉलेज आपके इंतजार में दस टीचर पंद्रह टीचर रखे हुए हैं कि लड़का आएगा तो हम पढ़ाएंगे, अगर आप जाइएगा ही नहीं, आप पास ही नहीं करिएगा तो पढ़ाएगा वो किसको, है ना। तो जरूरी है जाना भी, कट ऑफ लो जाएगा, सिलेक्शन बहुत का होगा, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। सिलेबस अच्छा रहेगा, क्वेश्चन आसान रहेंगे। इसी सिलेबस पर अगर हार्ड क्वेश्चन पूछने का प्रयास करेगा तो आप एक बार सी जी एल का एग्जाम दीजिए, एस एस सी सी जी एल का, बहुत हार्ड हार्ड क्वेश्चन इसी टॉपिक से आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आसान पूछा जाएगा, बस समझना है आपको कि करना कैसे है, वही चीज हम बता रहे हैं। अगर अच्छा लग रहा है तो समझ में आ रहा है, मेरा वीडियो अधिकतर आपको समझ में आ ही जाता है, इसलिए आप लोग हमसे जुड़े रहते हैं, सब्सक्राइब वगैरह किए रहते हैं, तो लाइक भी जरूर कर दिएगा और शेयर भी करिएगा, ठीक है। सामान्य हिंदी और उर्दू हो गया, गणित हो गया, जी के जी एस और करंट अफेयर से चालीस क्वेश्चन पूछेगा। चालीस क्वेश्चन का मतलब समझ रहे हैं आप, एक सौ बीस क्वेश्चन में से चालीस क्वेश्चन का आना मतलब कि बहुत बड़ा पार्ट, लेकिन पार्ट है तो यहाँ पे मेहनत भी बहुत ज्यादा है। G K G S current affairs, यानी कि जी के का अगर हम बात करेंगे तो पूरा इतिहास, भूगोल, नागरिक, आपका अर्थशास्त्र, उसके बाद विविध को पढ़ करके जी के पूरा होगा, जी एस होगा आपका रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, है ना, बायोलॉजी हो गया आपका, जीव विज्ञान, वो सब पढ़ करके जी एस पूरा होगा। तो इतना तो आप पढ़ नहीं पाइएगा, इसीलिए तो आपको हम क्लास दिए हैं पैंतीस रुपया का, उसका लिंक दिए हैं कि जी के जी एस करंट अफेयर्स के लिए आपको ज्यादा सोचना नहीं है, बस उतना क्वेश्चन को आप करिए, और साइड से अगर पढ़ने का मन कर रहा है तो पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। वो क्लास बिहार पुलिस और डीएलएड वालों दोनों के लिए है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, पैंतीस रुपया में तो ये इसके लिए दे दिए। बाकी अगर आप लोग मेहनत करना चाहते हो तो गणित पे करिए ना, अगर नहीं आता तो हिंदी पे करिए और एक्स्ट्रा करिए, इंग्लिश पे करिए। इंग्लिश तो हम जानते हैं आप लोग पढ़ेंगे नहीं इंग्लिश को, क्योंकि बिहारवासी है, बिहार में थोड़ा सा इंग्लिश उच्च कोटि का होता है, आपको पता ही है, जहाँ पे लोग पढ़ना ही नहीं पसंद करते हैं, ग्रामर समझ में नहीं आता है, जबकि यहाँ से भी इतने आसान क्वेश्चन आते हैं, मतलब पांच छह क्वेश्चन तो कंफर्म आएगा आपका पैराग्राफ से, ठीक है, अपोजिट वर्ड आएगा, है ना, कुछ मीनिंग वगैरह पूछा जाएगा, मिस स्पेल्ट पूछा जाएगा, वो भी आप बना सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा तो इंग्लिश भी बन जाएगा। रीजनिंग से दस क्वेश्चन, हम तो मानते हैं कि आपको आपके सिलेबस में bihar deled का जो सिलेबस है इसमें रीजनिंग को महत्व ज्यादा देना चाहिए था, रीजनिंग का क्वेश्चन और भी ज्यादा रहना चाहिए था, मतलब करीब तीस क्वेश्चन चालीस क्वेश्चन, ताकि लोग को मजा आता है, रीजनिंग बनाने में मजा आता है, मेहनत भी करते और किसी किसी सब्जेक्ट से क्वेश्चन कम कर देता है। लेकिन यहाँ से मात्र दस क्वेश्चन देता है, इंसान चाह करके भी रीजनिंग पे मेहनत नहीं करेगा कि दस में से आठ तो ऐसे ही बना देंगे, अब दो क्वेश्चन के लिए कहाँ हम क्लास करने जाएं। अच्छा एक चीज और है क्लास करने का, जहां तक बात रहा है, अब बहुत सारे लड़के क्या करेंगे पता है, चाहे लड़की भी करती है, चार चार हजार पाँच पाँच हजार का कोर्स खरीद लेती है। क्या चीज का? तो सामान्य हिंदी के लिए, गणित का, जीके जीएस का, करंट अफेयर्स का, और उसको समझ में आता है कि समय पर कोर्स भी खत्म नहीं हुआ और कुछ कॉन्सेप्ट भी पूरा नहीं हुआ और एग्जाम में क्वेश्चन तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। इससे क्या फायदा होगा आपका? तैयारी वही जो आपको क्वेश्चन बना करके दे, आपका क्वेश्चन सही हो, आपका कॉन्सेप्ट सही हो, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ डीएलएड के लिए सही हो, ये चीज। तो यहां से आप देखेंगे इतना हो गया सब्जेक्ट आपका। अच्छा इसमें और कुछ क्या है, टोटल क्वेश्चन एक सौ बीस आ रहा है, यही एक सौ बीस क्वेश्चन बताएगा कि आपको सरकारी कॉलेज मिलेगा कि आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। अब अस्सी प्लस स्कोर कर देते हैं, अस्सी प्लस स्कोर कर देते हैं तो आपको सरकारी के नजदीक आपको पहुंचा देगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे चालीस प्लस स्कोर करते हैं तो आपका पीछे से जो सबसे खराब प्राइवेट कॉलेज होगा वो आपको मिलेगा। सबसे खराब मतलब जहाँ पे सुविधा कम होगा, फैसिलिटी कम होगा, है ना। अच्छा नंबर लाइएगा तो आपके एरिया का जो प्राइवेट कॉलेज होगा, आप जिस भी एरिया से बिलोंग कर रहे होंगे बिहार में, अच्छा नंबर लाइएगा, साठ पैंसठ सत्तर पचहत्तर नंबर लाइएगा तो सरकारी तो खैर नहीं मिलेगा, लेकिन प्राइवेट में सबसे पहला जो आप चॉइस दिए होंगे अपने नज़दीकी का, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। ढाई घंटे का समय भी आपके पास, दो घंटा तीस मिनट का समय मिलेगा एक सौ बीस क्वेश्चन बनाने के लिए, जो कि बहुत बेस्ट है। निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये सबसे बेस्ट है। निगेटिव मार्किंग नहीं है, सब क्वेश्चन पे टिक लगाना है। ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा, सी बी टी कंप्यूटर पे एग्जाम होगा, आप कंप्यूटर के सामने बैठेंगे, क्वेश्चन आपके सामने आते जाएगा सिलसिलेवार ढंग से वन टू थ्री करके, और आपको टिक लगाना है या अटेम्प्ट लेना है। उस क्वेश्चन को छोड़ने का मन है छोड़िए, बाद में देखिएगा, समय पर्याप्त है आपका, लेकिन याद रहना चाहिए कौन कौन छोड़े और साइड में दिखते रहता भी है, ठीक है। वो चीज आप बनाइएगा आराम से, है ना। जिसको कंप्यूटर पर थोड़ा सा रियाज है वो तो कर लेगा, लेकिन जिस को नहीं है, जो नहीं दिया एग्जाम, उसको प्रॉब्लम आएगा। तो वहीं पे करीब आधा एक घंटा पहले आपको बुला लिया जाएगा, तो आप जरूर अपने कंसल्टेंट, मतलब जो वहां पे होगा ना, उससे पूछिएगा कैसे कैसे होता है, जिसको नहीं आता है उसको पूरा तंग करिएगा आप लोग कि बताओ कि माउस कैसे पकड़ेंगे, कैसे कैसे कर्सर कहाँ ले जाएंगे, क्या क्या करना है, पूरा पूछ लीजिएगा। क्योंकि वहां पे इज्जत बनाने से और पूरा समझदार बनने से कोई फायदा नहीं, क्वेश्चन बना ही नहीं तो फिर समझदार क्या काम का। तो जितना आपको लगे कि नहीं पूछना चाहिए पूरा पूछ लीजिएगा कैसे कैसे क्या क्या होता है, क्योंकि उसके बाद उससे आपको मतलब रहेगा नहीं। तो ये काम भी करना होता है, क्योंकि वहां पे बहुत सारे लोग सोचते हैं कि नहीं पूछ लेंगे तो सोचेगा कि बुड़बक है, इसको कुछ समझ में नहीं आता है, अभी तक कंप्यूटर नहीं जानता है। अरे इससे आपको क्या मतलब है, आप पूछ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन बन जाएगा, ये आपका काम का है। तो ये भी बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं इस चीज में, हम देखे हैं, गौर किए, फील किए, इसलिए आपको बता रहे हैं। लड़की खास करके ध्यान रखिएगा। ऑनलाइन एग्जाम आप लोग का होगा, ठीक है, इस पर ध्यान रखना। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन दिखेंगे, जिस भी लैंग्वेज में आप मतलब प्रेफर करेंगे, आपको लगता है कि हिंदी समझ में ज्यादा आता है। हिंदी का मतलब क्या कि जितना भी सब्जेक्ट है ना आपका सब क्वेश्चन लैंग्वेज हिंदी में आएगा या इंग्लिश में आएगा, जिसमें भी आपको लेना हो आप चुन सकते हो वहां पे, वैसा क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, ठीक है। पॉइंट क्या है यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस का, तो सबसे पहले आपका तो फॉर्म भराया गया, उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है, एंट्रेंस एग्जाम रिजल्ट उसका आ जाएगा, रिजल्ट के बाद आएगा आप लोग का बारी कि आप लोग कितना सही किए, काउंसलिंग होगा, यानी कि आपको प्राइवेट कॉलेज या सरकारी कॉलेज, मतलब प्राइवेट मिलना है या सरकारी मिलना है, वो यहीं पे मतलब दिखेगा आपको काउंसलिंग में कौन सा कॉलेज आपको मिलता है। तो काउंसलिंग किसके आधार पे होता है, तो नंबर के आधार पे होता है, कितना नंबर आप ला रहे हैं, कितना में से, तो एक सौ बीस में से। इस जितना ज्यादा लाइएगा ना उतना अच्छा रहेगा, ठीक है। अच्छा रहेगा इसलिए क्योंकि आप पढ़े लिखे होंगे और आगे भी आपका पढ़ाई का काम है। सरकारी कॉलेज में जाइएगा तो पढ़ना पड़ जाएगा। तो यहाँ पे हम अगर हम ये बताना चाहें कि आपको हम समझाएं कि तैयारी कैसे करना है, तो बहुत सारा ऐसा चीज बताया जो कि आपको तैयारी के साथ साथ पूरा तैयार होना है एग्जाम तक और एग्जाम को निकालने के लिए। अब इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट देखिए, G K G S current affair सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सब्जेक्ट में से। इसको तैयार करने पर ज्यादा ध्यान आपको देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये आपको चालीस नंबर दे रहा है। हिंदी उसके बाद सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, या उर्दू भी, हिंदी के साथ उर्दू भी हम बोलेंगे, जो उर्दू ले रहे हैं उनके उर्दू समझिएगा, ठीक है। हिंदी और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्यों? क्योंकि आसान भी है और यहां से पच्चीस क्वेश्चन पूछा जा रहा है। रीजनिंग भी इजी है, हिंदी भी इजी है, लेकिन पढ़ना सबसे पहले किसको है? हिंदी को, क्योंकि पच्चीस क्वेश्चन, यहां से दस क्वेश्चन आएगा। उसके बाद इंग्लिश और मैथ में दोनों में से कोई एक आपको चुनना होगा। इंग्लिश और मैथ में से कोई एक पर आप मेहनत करिए, एक को छोड़ सकते हैं। मैथ पे करना चाहते हो तो मैथ पे करिए, पच्चीस क्वेश्चन है, इंग्लिश में बीस क्वेश्चन है। अगर इंग्लिश पे करना चाहते हो तो मैथ को छोड़िए, इंग्लिश पे करिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोनों अपने आप में थोड़ा सा टफ होगा आप लोग के लिए, तो कोई एक को चुनिएगा, ठीक है। लेकिन ये सबको छोड़िएगा मत। और रीजनिंग तो बस दस क्वेश्चन है, पढ़िए ना पढ़िए, सात आठ क्वेश्चन पांच क्वेश्चन तो आप सही कर ही दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज का क्लास तो आपका चल ही रहा है G K G S current affairs का पैंतीस रुपया में टेलीग्राम पे। और जितने लोग जुड़ चुके हैं वो जरूर बताइए और लोगों के कि क्वेश्चन वहां पे कैसा है, एक भी क्वेश्चन गलत है, गलत आंसर का है, और कितना मजा आ रहा है क्विज देने में। यानी कि वहां देख रहे हैं आप, इस तरह से देख रहे होंगे कि आप क्वेश्चन में पहले टिक लगाते हैं, अगर सही नहीं है तो आपको सही क्वेश्चन के नीचे टिक छोटा सा लगा रहता है, वो पता चल जाता है। और कितने परसेंटेज में लोगों ने सही जवाब दिया है ये भी पता चलता है। अठारह सौ प्लस क्वेश्चन वहां पे G K G S Hindi current affairs का ऐड किया जा रहा है धीरे धीरे, वो आपके लिए काम का है। सभी का नोट्स बनाइए, पढ़िए और तैयार होइए, अदर एग्जाम में भी वो काम करेगा आपका, ठीक है। क्वेश्चन का जो लेवल है वो बहुत अच्छा है। तो ये चीज ये तो नहीं दिया आपका हिंदी का और G K G S current affairs का। तो इंग्लिश मैथ में से कोई एक चुनिए, रीजनिंग को नॉर्मल पढ़िए, हिंदी पर थोड़ा सा और फोकस करिए, अपने से अपने से भी तो कुछ करना था। तो पैंतीस रुपये में आप क्या चाहते हैं ये बताइए, पैंतीस रुपये आपके लिए कोई चार्ज अभी तक सुने तो कोई क्लास के लिए नहीं सुने होंगे, इसलिए हम चाहते हैं कि आप लोग जुड़े और वहां से फायदा उठाए और बताया आकर के कि हाँ बहुत फायदा हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, क्वेश्चन बहुत अच्छा मिला, संभाल करके रखेंगे, हमेशा इसको याद करते रहेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस पूरे वीडियो में बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा कि आखिर डीएलएड क्या है और तैयारी हम कैसे कर सकते हैं, क्या क्या सब्जेक्ट पे हमको ध्यान देना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्या क्या है, किसका क्लास करना चाहिए और कितने नंबर तक का तैयारी आपको करना जरूरी है, क्योंकि आपको चाहिए सरकारी कॉलेज और किसी को प्राइवेट चाहिए तो ज्यादा मेहनत करने का जरूरत नहीं है, लेकिन सरकारी चाहिए तो आपको जरूरी है कि ठीक है थोड़ा सा स्टडी पे ध्यान देंगे और महत्वपूर्ण पॉइंट, महत्वपूर्ण सिलेबस, महत्वपूर्ण सब्जेक्ट पर थोड़ा सा ज्यादा हम समय देने का प्रयास करेंगे। उम्मीद करते हैं जो भी अभी तक हम समझाए समझ में आ चुका होगा अच्छे से। कोई डाउट है नीचे कमेंट करिए और हमसे जुड़े रहिए। सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तीन काम आपका है, बाकी अच्छे से समझाना मेरा काम है और क्लास से जुड़ना भी आपका काम है। नीचे एक लिंक दे दिया गया है, ठीक है, और व्हाट्सअप नंबर भी दे दिया, वहां पे हाई लिखिएगा आपको लिंक चला जाएगा। सेम लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में है वही व्हाट्सअप पे भी आपको मिलेगा। जो संतुष्टि होता है आपको वहां से कर सकते हैं, ठीक है। जुड़े रहिएगा, अच्छा लगेगा, आगे बढ़िएगा और खुश भी रहिएगा। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नए अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, तैयारी बेस्ट करते रहिए क्योंकि आप हमसे जुड़े हुए हैं। Thank you, जय हिंद।